हरिओम मेरे प्रिय कन्या राशि के साथ 24 अक्टूबर को बन रहा है गुरु पुष्य योग का दुर्लभ संयोग। सिद्ध होंगे आज सभी काम आपके, पाएंगे धन लाभ, बनेंगे इस दिन प्रभावशाली योग गुरुवार के दिन। चलिए जानते हैं, शुरुआत करेंगे रोज की तरह पंचांग से साथियों। तो 24 अक्टूबर का दिन गुरुवार का दिन है। गुरु बृहस्पति को समर्पित, लक्ष्मी नारायण को समर्पित दिन चंद्रमा का संचार कर्क राशि में दिन रात रहेगा। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि और इस तिथि को हर वर्ष अहोई अष्टमी का व्रत किया जाता है। इस दिन माताएं अपनी संतान की दीर्घायु और उनकी समृद्धि के लिए निर्जला व्रत रखती हैं और अहोई माता की पूजा होती है। अहोई अष्टमी के दिन गुरु पुष्य योग का बनना अपने आप में ही सौभाग्यशाली रहने वाला है। इस दिन साध्य योग बनेगा, पुष्य नक्षत्र बनेगा। इस दिन केले के वृक्ष की पूजा करना, गाय की सेवा करना, गाय के बछड़ों की सेवा करना बहुत लाभकारी, मंगलकारी माना जाता है। इस दिन आपका भाग्य नब्बे प्रतिशत साथ देगा और आपका लकी कलर जो है साथियों वो प्रॉपर येलो रहने वाला है। आज का दिन कन्या राशि वालों के लिए अहोई अष्टमी का दिन मंगलकारी है, क्योंकि आज आप अपने सुख साधनों में धन खर्च करेंगे, तरक्की के नए अवसर आपको प्राप्त होंगे और आपकी कुंडली में गुरु बृहस्पति की स्थिति को देखा जाए तो काफी स्ट्रोंग बनी हुई है। भगवान विष्णु का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा, जिससे आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि की वृद्धि होगी। दिन प्रतिदिन आप सफलताओं की सीढ़ियों को चढ़ते जाएंगे। जो भी इंसान मेहनती और कर्मठ होता है उसे सफलता अवश्य मिलती है। ऐसे में गुरु बृहस्पति की स्थिति आपके जीवन में आपको ऊंचाइयों पर लेकर जाएगी। साथियों, ये दिन आपके लिए फेवरेबल है, क्योंकि आज आपको पूरा दिन सकारात्मक परिणाम ही मिलेंगे। आपको किसी काम को लेकर बस जल्दबाजी नहीं दिखानी है। सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों को कामों को लेकर मेहनत अधिक करनी होगी। आपकी छवि निखरेगी, रुतबा बढ़ेगा, दबदबा बढ़ेगा लोगों के बीच में। परिवार में किसी सदस्य की ओर से आपको कोई थोड़ा सा परेशानीजनक समाचार सुनने को मिल सकता है। आप अपनी सोच समझ से कामों को आसानी से पूरा कर पाएंगे और जो भी नेगेटिव बातें हैं उन्हें इग्नोर कीजिए और आगे बढ़िए। परिवार में किसी सदस्य की सेहत में गिरावट आने से आप थोड़ा परेशान हो सकते हैं। आपका स्वास्थ्य उत्तम बना रहेगा। साथ ही वैवाहिक जीवन सुखद बना हुआ है। लव लाइफ में यहाँ पर थोड़ी परेशानियां कह सकते। स्टूडेंट्स के दिन बहुत अच्छा माना जा रहा है। स्टूडेंट्स के ज्ञान में वृद्धि होगी। साथ ही जिन लोगों के विवाह के योग नहीं बने थे अब उनके विवाह के योग बनेंगे। विवाह के लिए अच्छे रिश्ते आएंगे और बातें कुछ आगे बढ़ेंगी। व्यापारियों को मोटा मुनाफा होगा। भागदौड़ से भरी दिनचर्या होंगी, छोटी मोटी यात्राएं होंगी, उसमें अपने धन और अपने सामान की सावधानी बरतें। इस दिन को फेवरेबल बनाए रखने के लिए किसी भी मंदिर में केला या गुड़ या फिर चने की दाल डोनेट करें। अगर आप ये नहीं कर सकते तो इस दिन किसी भी गाय को, आपको रास्ते में कोई गाय मिल जाए उसको एक केला खिला दीजिए, थोड़ा गुड़ खिला दीजिए या फिर चने की दाल खिला दीजिए। साथ ही इस दिन गुरुवार के दिन पीले कपड़े पहने, हल्दी के पानी से स्नान करें, मस्तक पर हल्दी का तिलक लगाएं, केले के वृक्ष की पूजा करें।